जब एक हाथी को छुटा सा साप काट लेता है तब हाथी के सिरीर के अंदर ऐसी क्या चीज होती है जिसे 3000 किलो के हाथी की मोथ हो जाती है चलो इसके राज को 3D एनिमेशन की मदद से देखते हैं देखो जब भी साप कोडर लगता है तब ये साप अपने दोनों दातों को यानि इसके फैंस को हाथी की स्किन के अंदर 2 इंच तक घुसा कर है डेरिया में मुझूद वेनम ग्लेंट से जहर इन वेनम डक्स के थूरू हाथी के बलड स्ट्रीम के अंदर डेरेक्टली छोड देता है इस बाइट के बाद स्किन का कदर डार्क होने के साथ खतरनाक सोजन तेज दर्द ओजलन होने लगती है ज़्यादा तरसापों का जहर हीमो टोक्सिन होता है जिसके वजह से बलड के अंदर कोट बनने लगती है यानि की खून जमने लगता है और ये जहर हाथी की बोडी के अंदर नीचे से उपर फैलने लगता है सबसे पहले जहर हाथी की चारों टांगों के अंदर फैलता है क्योंकि हाथी की टांगों के अंदर खून सबसे ज़्यादा इखटा हुआ होता है टांगों के अंदर फैलने के बाद जहर हाथी के पेट, डाइजेस्ट्री सिस्टम, किड्नी, लिवर में से होता हुए हाथी की सूंड और ब्रेन एरिया में पोचता है यहां तक आते आते हाथी का 85% बलड जम जाता है जिसे हार्ट में खूल नहीं जाता और हार्ट एटेक्स से हाथी की मोथ हो जाती है